दोस्तों बात करेंगे इस साल के cpl final के बारे में, जहां पे Barbados Royals and Jamaica Thalawas एक दूसरे के आमने सामने होंगे। मैच खेला जाएगा रात के साढ़े चार बजे इंडियन समय अनुसार, कहाँ पे? प्रोविडेंस स्टेडियम गुआना के ग्राउंड पे, ठीक है। अच्छा, अब देखो ये मैच जहाँ पे खेला जाएगा ना, वहाँ पे ऑलरेडी 70 टी ट्वेंटी मैचेस आज तक खेले जा चुके हैं। एवरेज स्कोर बैटिंग फर्स्ट है 151 का, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 136 का। इस वेन्यू पे दोनों टीम्स का परफॉर्मेंस चेकआउट करेंगे, जहाँ पे बारबाडोस आठ मैचेस खेले हैं, चार जीते हैं, चार हारे हैं, तो 50% का इनका विनिंग परसेंटेज है इस वेन्यू पे। जमाइका इस वेन्यू पे 11 मैचेस खेले हैं, छः जीते हैं एंड पाँच हारे हैं, तो दोनों टीम का ही लगभग 50 टू 55% का विनिंग रेशियो इस वेन्यू पे आप कह सकते हैं। दोस्त अगर आप पहली बार हमारे YouTube channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पे ये वाला साइन पे अगर आप क्लिक करते हैं ना, आपको नीचे लेके जाएगा। यहाँ पे Telegram चैनल का लिंक पिन किया हुआ है, इस नीले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे आप सीधे हमारे Telegram चैनल पे पहुँच जाएंगे दोस्त। अच्छा, बात करेंगे रीसेंट मैचेस जो कि इस वेन्यू पे खेले गए हैं, वहाँ पे कैसा क्या रहा है। एकदम जो आखिरी वाला सेमीफाइनल था जहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए जमाइका 226 किए थे, गुआना टारगेट को चेज़ नहीं कर पाए थे, काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच रहा था। अब हाई स्कोरिंग मैच क्यों रहा था? क्योंकि जब जमाइका बैटिंग फर्स्ट कर रहा था उनके तरफ से स्टार्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं मिला था, बट शमारा ब्रुक्स 52 बॉल्स पे 109 करके 210 का स्ट्राइक रेट था, काफ़ी बढ़िया तरीके से पहले इनिंग को संभाले थे, फिर एक्सेलरेट किए थे। नीचे से इमाद वसीम सिर्फ 15 बॉल पे 41 किए थे, एंड इसी के कारण आप कह सकते हैं कि 220 के करीब गया, नहीं तो 190, 195 तक भी टारगेट रुक सकता था। जब चेस करने आए गुआना, उनको भी कुछ खास स्टार्ट नहीं मिला, नीचे से कीमो पॉल 56 कर दिए एंड इसीलिए इनका 188, 189 तक गया, नहीं तो ये भी 155 टू 160 तक ही शायद रुक जाते। बॉलर्स में से पेसर्स को छः विकेट मिले पूरे मैच में, स्पिनर्स को भी छः विकेट मिले, जिनमें से सेकंड इनिंग में पाँच विकेट मिला था। एंड इसके पहले भी मैंने आपको बोला है कि जो रात वाला मैच होता है ना, मतलब वहाँ पे इवनिंग वाला मैच और हमारे यहाँ पे जो रात के साढ़े चार बजे शुरू होता है, वहाँ पे स्पिनर्स का रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। दोपहर वाले मैच में वहाँ पे पेसर्स अच्छा करते हैं एंड जो शाम वाला मैच होता है वहाँ पे स्पिनर्स अच्छा करते हैं। तो इस मैच में भी सेकेंड इनिंग में हो या फिर फर्स्ट इनिंग में, स्पेशली सेकेंड इनिंग में आप स्पिनर्स को थोड़ा सा फेवर कर सकते हैं।
उसके पहले जो सेमीफाइनल वन खेला गया था, जहाँ पे 148 फॉर 8 टारगेट चेज नहीं हुआ, फिर से स्पिनर्स नौ विकेट, पेसर्स भी नौ विकेट। अगेन आप देख सकते हैं सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स कितने इंपॉर्टेंट हो रहे हैं, ठीक है ना। ये भी रात के साढ़े चार बजे खेला गया था इंडियन समय अनुसार, ठीक है। उसके पहले आप देखेंगे 195 फॉर 5 जो कि चेज नहीं हुआ, फिर से 125 आसानी से चेज हुआ। यहाँ पे पेसर्स क्यों डोमिनेट किए थे, क्योंकि ये वहाँ पे दोपहर का मैच था, ठीक है, जहाँ पे पेसर्स अच्छा करते हैं। 173 फॉर 6, 136 ऑल आउट। यहाँ पे भी स्पिनर्स आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा डोमिनेट किए हैं। 194 फॉर 5 चेज हो गया, यहाँ पे 163 चेज नहीं हुआ, 178 भी चेज नहीं हुआ, 156 भी चेज नहीं हुआ। तो पिछले 10 मैचेस को अगर मैं उठा के देखूँ ना, तो सिर्फ 8 मैचेस आप बोलोगे कि बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम जीते हैं और सिर्फ दो मैचेस बैटिंग सेकंड मतलब चेजिंग साइड जीता है। Clear cut domination batting first करने वाला टीम का रहा है और फाइनल के प्रेशर में भी टीम टॉस जीत के बैटिंग फर्स्ट करने का ही प्रेफर करेंगे। ओवरऑल देखेंगे पेसर्स को दोनों ही इनिंग में तेईस तेईस विकेट मिले हैं। स्पिनर्स फर्स्ट इनिंग में 20 तो सेकेंड इनिंग में सैंतीस विकेट निकाले हैं, मतलब लगभग डबल, ठीक है। अच्छा, टॉस बेस्ड एनालिसिस अब चेकआउट करेंगे, जहां पे barbados royals की तरफ से देखेंगे इस वेन्यू पे हैरी टेक्टर फैट बैटिंग फर्स्ट करते हुए एक 47 नॉट आउट रहा है, उसके बाद दोनों इनिंग फ्लॉप गए हैं। जेसन होल्डर का इस वेन्यू पे record both with bat and ball दोनों ही इनिंग में काफ़ी खतरनाक रहा है, one of the best captain vice captain option. Obed McCoy यहाँ पे सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए एक बार दो विकेट निकाले हैं, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करते हुए चार विकेट निकाले हैं, एक एक बार फ्लॉप भी गए हैं, ठीक है। काइल मायर्स का देखेंगे, देखिए कितने कंसिस्टेंटली इस वेन्यू पे फ्लॉप हुए हैं बैटिंग फर्स्ट करते हुए 26, 16, 7, 2, ठीक है। यहाँ पे 55 आया है बट वो सेकंड इनिंग में बैटिंग करते हुए आया था, ठीक है। हेडन वॉल्स जूनियर का डिसेंट रिकॉर्ड है, डेवन थॉमस आपके लिए ग्रैंड लीग पिक होंगे। ओशन थॉमस अगर खेलते हैं, मैंने पहले भी बोला है, ध्यान दीजिएगा, अगर खेलेंगे तो ग्रैंड लीग में बिल्कुल ट्राई करेंगे। नजीबुल्लाह जदरान इस वेन्यू पे तीन इनिंग खेले हैं, एक 23 किए हैं सेकंड इनिंग में बैटिंग करते हुए, बाकी बैटिंग फर्स्ट में दोनों बार फ्लॉप गए हैं। ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में नहीं। नजीबुल्लाह जदरान कंसिस्टेंटली विकेट निकाले हैं इस वेन्यू पे, ज़रूरत पड़ने पे बैटिंग से भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन दिए हैं। आजम खान कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस किए हैं इस वेन्यू पे, स्पेशली जब जब बैटिंग फर्स्ट किए हैं एंड टॉप ऑर्डर फ्लॉप हुआ है। आजम खान को ज़्यादा बैटिंग करने का मौका तभी मिलेगा जब टॉप ऑर्डर से एटलीस्ट दो बैटर फ्लॉप होंगे, क्योंकि ये आते हैं नंबर चार नंबर पाँच पे। अगर काइल मायर्स टॉप ऑर्डर से अच्छा कर गए तो शायद आजम खान को उतने ज़्यादा बॉल्स खेलने का ना मिले। तो ये शुरुआत में जो इनिंग को बिल्ड करते हैं ना थोड़ा बहुत, बाद में जाके एक्सेलरेट करते हैं, छक्के मारते हैं, चौके मारते हैं, बट शुरुआत में थोड़ा बहुत एक्सेलरेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आजम खान को ज़्यादा बॉल्स खेलने का ज़रूरत है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं 42 बॉल्स खेले, यहाँ पे 35 बॉल्स खेले, ठीक है ना, तो ही जाके 52 एंड 64 कर पाए। बाकी कॉर्बिन बॉश को खिलाया नहीं जा रहा। रकीम कॉर्नवाल इस वेन्यू पे ठीक ठाक किए हैं, both with bat and ball. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पिछले मैच का परफॉर्मेंस है, 91 रन 2 विकेट्स, उसके पहले 9 रन 1 विकेट, 10 रन 1 विकेट, सिक्स रन वन विकेट, यहाँ पे तीन और यहाँ पे थर्टी सिक्स। फर्स्ट इनिंग में जब जब बॉलिंग किए हैं दोनों बार फ्लॉप गए हैं। बाकी आर सिमंड्स एक इनिंग में, सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए तीन विकेट निकाले हैं, ठीक है। जमाइका थलावास की तरफ से देखेंगे कैप्टन रोवमैन पॉवेल ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है दोनों ही इनिंग में। फैबियन एलन भी काफ़ी अच्छा किए हैं, बॉलिंग फर्स्ट जब जब किए हैं एक एक विकेट निकाले हैं, हालांकि यहाँ पे तेईस रन भी है। सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए दो बार फ्लॉप गए हैं, दो बार एक एक विकेट निकाले हैं, यहाँ पे एक थर्टी थ्री है, ठीक है। ब्रेंडन किंग का देखिए सिर्फ दो ही इनिंग अच्छा है, एक 132 not out, एक 104, बाकी सारे के सारे इनिंग में फ्लॉप गए हैं ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं। एक 33 है, एक 27 तो है, बट ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर ब्रेंडन किंग को आप ग्रैंड लीग में सीवीसी ट्राई कर रहे हो तो लगभग उसी टीम में आप जो बाकी के बैटर्स हैं किनका, जमाइका के टीम का टॉप ऑर्डर से आप सिर्फ ब्रेंडन किंग को रख के उनको सीवीसी कर देना, बाकी मिडिल ऑर्डर के बैटर्स को आप भर भर के ले लेना, क्योंकि ऐसा मैंने देखा है कि ब्रेंडन किंग जिस मैच में चले हैं उनके ओपनिंग पार्टनर्स कुछ खास नहीं कर पाए हैं, ठीक है। तो ब्रेंडन किंग को अगर आप ग्रैंड लीग के टीम में कैप्टन कर रहे हो तो जमाइका के टॉप ऑर्डर से एटलीस्ट दो बैटर छोड़ के जाना, ब्रेंडन किंग को तो लेना ही है, उसके बगे अलावा बाकी दो बैटर आप छोड़ के जा सकते हो, ठीक है। तो अगर टॉप ऑर्डर से आप दो बैटर छोड़ रहे हो तो मिडिल ऑर्डर के बैटर तो नंबर चार नंबर पाँच वाले बैटर को आप बिल्कुल ले लेना, ठीक है। यहाँ पे केनार लुइस कुछ खास नहीं किए हैं, शमारा ब्रुक्स पिछले दो इनिंग जो इस वेन्यू पे खेले हैं काफ़ी अच्छा किए हैं, ठीक है। बाकी इमाद वसीम है इस वेन्यू पे consistently both with bat and ball performance किए हैं, पिछले मैच में 41 भी किए एंड दो विकेट भी निकाले। मोहम्मद आमिर इस वेन्यू पे ठीक किए हैं। क्रिस ग्रीन इस वेन्यू पे डिसेंट परफॉर्मेंस रहा है, बहुत बार ये ज़ीरो विकेट्स भी लिए हैं, बहुत बार दो दो एक एक विकेट लिए हैं। रेमन रेफो एक बार पाँच विकेट निकाले हैं, हालांकि फ़िलहाल इनसे बॉलिंग नहीं करवाया जा रहा। वो जो पाँच विकेट आया था सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए आया था, हालांकि फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करते हुए एक ट्वेंटी फाइव एक ट्वेंटी टू भी किए हैं, ठीक है। नीचे और कोई खास नहीं है। मोहम्मद नाबी है जो कि थर्टी वन नॉट आउट और तीन विकेट निकाले और यहाँ पे पाँच रन तीन विकेट, ठीक है। अच्छा, बात करेंगे हेड टू हेड मैचेस के बारे में। इन दोनों टीम्स के बीच में overall 19 T twenty matches CPL history में खेला गया है, जहां पे 10 बार जमाइका तो 9 बार बारबाडोस जीता है। एकदम कांटे का टक्कर रहा है, कोई भी ज़्यादा डोमिनेट नहीं किया है। पिछले पाँच मैचेस में तीन बार बारबाडोस जीत के हल्का फुल्का डोमिनेट दिखाए हैं, ठीक है। Recent head to head matches आप चेकआउट करेंगे, जहाँ पे बारबाडोस एंड जमाइका के बीच में मैच हुआ। जमाइका बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीत हासिल किए थे, वन फोर्टी सिक्स फॉर सिक्स किए थे। ये बारिश इफेक्टेड मैच था, आज उतने ज़्यादा बारिश के चांसेस है नहीं, तो आपको फुल फ्लेज्ड मैच देखने को मिलेगा। रकीम कॉर्नवाल पंद्रह किए थे, होल्डर का तीन विकेट रहा था बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। यहाँ पे ओबेड मैकॉय डेथ ओवर में दो विकेट निकाले थे। ब्रेंडन किंग यहाँ पे 46 किए थे, जांगू 29, ब्रुक्स 18, इमाद वसीम का तीन विकेट, आमिर एक, फैबियन एलन एक, निकोलसन गॉर्डन एक, ठीक है। उसके पहले बारबाडोस चेस करते हुए जीता था। अब बारबाडोस जब आठ विकेट से मैच जीता तब सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन किनका रहा था, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
कॉर्बिन बॉश 56 और क्विंटन डिकॉक उस मैच में काफ़ी अच्छा किए थे, बट वो तो अभी अवेलेबल है नहीं, इसलिए उनका नाम मैंने नहीं लिखा है, ठीक है। यहाँ पे रोवमन पॉवल 52 किए थे बैटिंग फर्स्ट करते हुए, रेफर 41, जांगू 30, अभी जांगू को नहीं खिला रहे, फेबियन एलन 20 रन, आमिर एक विकेट, क्रिस ग्रीन एक विकेट, यहाँ पे ओबेड मैकॉय का तीन विकेट, होल्डर का दो विकेट। तो पेसर्स में से ओबेड मैकॉय एंड होल्डर का नाम कंसिस्टेंटली आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रोवमन पॉवल का नाम कंसिस्टेंटली आ रहा है, ठीक है। पिछले साल एक हेड टू हेड मैच खेला गया था जहां पे जमाइका चेस करते हुए जीता था, काफ़ी बेहतरीन तरीके से चेस किए थे। आजम खान 50 किए थे, बिशप 18 not out और तीन विकेट निकाले थे, होल्डर एक wicket, Kennar Lewis 89, Shamarh Brooks 47 not out, Migael Pretorius चार विकेट। आज ये बंदा खेल सकता है, क्यों खेल सकता है मैं आपको जब playing eleven with batting order discuss करूंगा तब मैं आपको बताऊंगा। रोवमन पावल एक विकेट। उसके पहले बारबाडोस बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीता जहाँ पे Raymon Reifer thirty one not out तीन विकेट, मोहम्मद आमिर का दो विकेट, ब्रुक्स का फिर से परफॉर्मेंस है, होल्डर का नाम आपको फिर से दिख रहा है, प्रिटोरियस का नाम आपको फिर से दिख रहा है एंड रोवमन पावल एक विकेट। उसके पहले देखेंगे बारबाडोस चेस करते हुए जीता जहाँ पे ओशन थॉमस है, होल्डर का नाम आपको फिर से दिख रहा है, बिशप एक विकेट, ठीक है। तो हेड टू हेड मैचेस में टॉप परफॉर्मर्स कौन कौन हुए? होल्डर जो कि चौदह इनिंग में 168 रन्स कर चुके हैं, होल्डर का विकेट से भी नाम आपको दिख रहा है, सोलह इनिंग में सत्रह विकेट। ओबेड मैकॉय दो इनिंग में पाँच विकेट निकाल चुके हैं वर्सेस jamaica thalawas, ठीक है। जोशुआ बिशप चार इनिंग में पाँच विकेट। jamaica thalawas की तरफ से यहाँ पे रेमन रेफर दस इनिंग में 183 रन्स कर चुके हैं बारबाडोस के सामने। रोवमन पावल ग्यारह इनिंग में 173, 28 का एवरेज है। केनार लुइस 25 के एवरेज से 125 रन्स किए हैं। रेफर विकेट्स में भी है सात इनिंग में सात, बट इनसे बॉलिंग नहीं करवाया जा रहा अभी। लामीचने अभी है नहीं। इमाद वसीम पाँच इनिंग में छः विकेट, प्रिटोरियस चार इनिंग में पाँच। अच्छा, अब बात करेंगे प्लेयर बैटल्स के बारे में। ये प्लेयर बैटल्स ढूंढते ढूंढते वीडियो थोड़ा सा लेट हो गया, ठीक है। अब देखो बारबाडोस के बैटर्स बैटिंग कर रहे हैं, जमाइका के बॉलर्स बॉलिंग कर रहे हैं, ठीक है। काइल मायर्स टॉप ऑर्डर में आएंगे, उनके सामने कौन बॉलिंग करेंगे? मोहम्मद आमिर, जो कि काफ़ी दिक्कत दिए हैं, नौ बॉल्स पे सिर्फ दो रन करवाए हैं, बाकी विकेट नहीं निकाल पाए हैं बट दिक्कत दिए हैं, ठीक है। काफ़ी रिस्पेक्ट से खेले हैं काइल मायर्स इनको, बट क्या आज मोहम्मद आमिर खेलेंगे, बात करेंगे उनके बारे में। इमाद वसीम तीन बॉल में एक, एक बार आउट कर चुके हैं, जीरो रन देके। Mohammad Nabi and Chris Green के सामने मैचअप बनता है, ठीक है ना, क्योंकि ये right arm off break bowler हैं, Kyle Mayers left hand batter हैं, तो दोनों right hand off break bowlers हैं, तो दोनों ही दिक्कत देंगे। पावर प्ले में क्रिस ग्रीन भी आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, मोहम्मद नाबी भी दिख सकते हैं, ठीक है। और अगर मोहम्मद आमिर खेलेंगे वो तो नया बॉल शेयर करते ही हैं, तो काइल मायर्स का आज दिक्कत रहेगा, ऐसा आप देख सकते हैं। रकीम कॉर्नवॉल को मोहम्मद वसीम ने, सॉरी <laughs> मोहम्मद वसीम नहीं, यहाँ पे इमाद वसीम ने थोड़ा बहुत दिक्कत दिए हैं, आप देख सकते हैं सात बॉल में ज़ीरो रन करने दिए हैं, दो बार आउट कर चुके हैं, ठीक है। बाकी हैरी टेक्टर का कुछ खास दिक्कत नहीं है, बट हाँ मोहम्मद नाबी के सामने छः बॉल में पाँच रन करके एक बार आउट हो चुके हैं। आज़म खान का दिक्कत है फैबियन एलन के सामने स्पेशली पाँच बॉल पे सात रन करके दो बार आउट हो चुके हैं, बाकी ठीक खेले हैं। नजीबुल्लाह ज़दरान का किसी के सामने कोई खास रिकॉर्ड है नहीं, आप देख सकते हैं नजीबुल्लाह ज़दरान का, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, इसलिए ग्रैंड लीग में बिल्कुल ट्राई कीजिएगा। जेसन होल्डर है जिनका ओडीआईज़ में रिकॉर्ड है, यहाँ पे इमाद वसीम के सामने, मोहम्मद आमिर के सामने, नाबी के सामने भी, बट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में किसी ने भी इस पर्टिकुलर टीम से इनको आउट नहीं किया है। जमैका के बैटर्स एंड बारबाडोस के बॉलर्स में से देखेंगे ब्रेंडन किंग के सामने ओबेड मैकॉय ठीक ठाक दिक्कत दिए हैं, मुजीब इनको काफ़ी दिक्कत दिए हैं, सत्ताईस बॉल पे दो बार आउट कर चुके हैं, होल्डर भी दो बार आउट कर चुके हैं, बट सेवेंटी वन बॉल्स पे और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर थर्टी फाइव फोर्टी बॉल्स कोई खेल जाता है पर इनिंग, मतलब ठीक ठाक खेल लेते हैं ब्रेंडन किंग होल्डर को, ठीक है। केनार लुइस के सामने ओबेड मैकॉय ने दिक्कत दिया है, चौदह बॉल में ग्यारह रन करने दिए हैं, एक बार आउट किए हैं। कॉर्नवॉल दो बार आउट कर चुके हैं, सॉरी एक बार आउट कर चुके हैं दो बॉल्स पे, ठीक है। शमारा ब्रुक्स ठीक खेले हैं, बाकी ओबेड मैकॉय के सामने तीन बॉल में चार रन और एक बार आउट हो चुके हैं। रोवमन पावल के सामने ओबेड मैकॉय काफ़ी ज़्यादा परेशानी खड़ी करते हैं, 57 बॉल्स पे पाँच बार आउट कर चुके हैं। काइल मायर्स सात बॉल में एक बार आउट कर चुके हैं। मुजीब पाँच बॉल में सिर्फ एक रन करने दिए हैं, हालांकि विकेट नहीं निकाल पाए हैं। रेमन रेफर के सामने जेसन होल्डर बारह बॉल पे तेरह रन दो बार आउट कर चुके हैं। बाकी कॉर्नवॉल चार बॉल में सिर्फ दो रन करने दिए हैं, ज़ीरो बार आउट हुए हैं। यहाँ पे मैचअप बनता है क्योंकि ये है लेफ्ट हैंड बैटर और यहाँ पे कॉर्नवॉल है right arm off break spinner, ठीक है। मोहम्मद नाबी के सामने मुजीब काफ़ी ज़्यादा परेशानी खड़ी करते हैं, बीस बॉल पे चालीस रन तो किए हैं बट तीन बार आउट भी हुए हैं। वॉल्श यहाँ पे छः बॉल में एक रन करने दिए हैं, दो बार आउट कर चुके हैं मोहम्मद नाबी को, ठीक है। बाकी फैबियन एलन के सामने होल्डर एंड ओबेड मैकॉय एक एक बार आउट किए हैं। मैकॉय छः बॉल में पाँच रन करने दिए हैं एक बार और चौदह बॉल पे सोलह रन एक बार जेसन होल्डर। बाकी barbados royals का playing eleven with batting order discuss करेंगे तो Quinton de Kock and David Miller तो आउट हो चुके हैं, उनके जगह नजीबुल्लाह ज़दरान आए हैं एंड वो प्लेइंग इलेवन में भी फीचर कर रहे हैं, जहां पे काइल मायर्स के साथ रकीम कॉर्नवॉल ओपनिंग करेंगे। शुरुआत इस टूर्नामेंट का काइल मायर्स का काफ़ी ज़्यादा खतरनाक रहा था, मैन ऑफ द टूर्नामेंट चल रहे थे, बट उसके बाद पिछले कुछ मैचेस में आप देख सकते हैं कुछ खास नहीं किए हैं। ट्वेंटी सिक्स रन एक विकेट पिछले मैच में किए थे, उसके पहले zero, sixteen, nine, seventy nine, twelve, thirty three, fifty two, thirty six, ठीक है। रकीम कॉर्नवाल पिछले मैच में काफ़ी अच्छा खेलते हुए आ रहे हैं, 91 रन्स भी किए थे, दो विकेट भी निकाले थे। और ये काइल मायर्स है ना, शुरुआत में कुछ ओवर्स डालेंगे, मतलब एक आधा ओवर डालेंगे, उसके बाद नहीं डालेंगे। अगर शुरुआत में विकेट मिल गया तो बहुत अच्छा, अगर शुरुआत में उनको रिवर्स स्विंग मिल रहा है या फिर स्विंग मिल रहा है पिच से तो फिर दूसरा ओवर के लिए भी आएंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे, ठीक है। रकीम कॉर्नवाल डाल रहे हैं क्योंकि सामने लेफ्ट हैंड बैटर्स आपको दिखेंगे रेमन रेफर के रूप से।
एंड इमाद वसीम भी है। तो नीचे जो दो बैटर्स हैं उनके सामने कॉर्नवाल आ सकते हैं, बाकी सारे के सारे राइट हैंड बैटर्स हैं जमाइका के टीम में, ठीक है। हैरी टेक्टर है नंबर तीन पे खेल रहे हैं, पिछले दो मैचेस में फ्लॉप गए हैं, उसके पहले 47 not out इसी वेन्यू पे किए थे। नजीबुल्लाह जदरान पिछले दो तीन मैचेस कुछ खास नहीं किए हैं इस टूर्नामेंट में। आजम खान का हालांकि उल्टा चल रहा है, पिछले दो तीन मैचेस काफ़ी अच्छा करते हुए आ रहे हैं। जब से इन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया है टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो रहे हैं, प्लस नीचे आके हिटिंग का भी ज़रूरत करना पड़ रहा है। ये इनिंग को एंकर भी कर रहे हैं ज़रूरत पड़ने पे और एक्सेलरेट भी कर रहे हैं नीचे आके। Jason Holder one of the best tournaments जा रहा है इनका, मैन ऑफ द टूर्नामेंट मेरे हिसाब से यही होना चाहिए, बाकी देखते हैं किनको दिया जाता है। डेवन थॉमस इनकी तरफ से विकेट कीपर बैटर हैं, जब से क्विंटन डिकॉक गए हैं यही विकेट कीपिंग का ड्यूटी संभाल रहे हैं और नीचे बैटिंग कर रहे हैं। हेडन वॉल्श और जोशुआ बिशप में से कोई एक खेलेगा, दोनों का ही रोल लगभग सेम रहेगा कि राइट हैंडर्स के बॉडी से बॉल को दूर लेके जाना। ये है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर, ये है लेग ब्रेक बॉलर, ठीक है। बाकी ओबेड मैकॉय टीम के मेन पेसर होंगे along with Jason Holder and Ramon Simmonds. Ramon Simmonds भी लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट है, जो पिछले मैच में तीन विकेट निकाले थे, उसके पहले ज़ीरो, फिर दो, फिर ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर दो, मतलब लेंगे तो दो विकेट, नहीं तो ज़ीरो विकेट, ठीक है। बाकी मुजीबुर रहमान कंसिस्टेंट प्लेयर है, नीचे आके ये काफ़ी अच्छा हिटिंग करते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा अंडररेटेड है, तो मुजीब को आप लेके ही चलना जहाँ पे स्पिन इतना फेवर कर रहा है। बेंच में कॉर्बिन बॉश है जिनको नहीं खिलाया जा रहा, जस्टिन ग्रीव्स, नईम यंग है जो कि काफ़ी अच्छा उभरते हुए सितारे हैं, एक मैच खिलाए थे जहाँ पे तीन विकेट निकाले थे, उस मैच में हमारे टीम में थे अगर आपको याद होगा। बिशॉप पिछले तीन मैचेस खेले हैं, कुछ खास नहीं कर पाए हैं। ओशन थॉमस का इस वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है। टेडी बिशॉप नहीं खेलेंगे इस टीम से, safe captain vice captain option मेरे हिसाब से। यहाँ पे कायल मैट्स होंगे, कॉर्नवॉल का नाम आप ऐड कर सकते हो, ठीक है, और जेसन होल्डर तो है ही। बाकी बात करेंगे जमाइका थलावास टीम से, तो इनके तरफ से मोहम्मद आमिर का इंजरी कंसर्न है, हल्का फुल्का निगल है, अगर रिस्क लेके वो खेलना चाहेंगे तो बिल्कुल खेल सकते हैं, उतना भी ज़्यादा इंजर्ड नहीं है, बट जितना बोला जा रहा है कि शायद इस मैच को ये मिस कर सकते हैं, उनके जगह मिगल प्रिटोरियस को खिलाया जा सकता है। हालांकि वो लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट तो नहीं होंगे क्योंकि ये लेफ्ट आर्म पेसर है Migael Pretorius, right arm medium fast है। बट मोहम्मद नाबी आ चुके हैं, पिछले एक दो मैचेस खेले भी हैं। ब्रेंडन किंग के साथ केनार लुइस ओपनिंग कर रहे हैं। ब्रेंडन किंग के पिछले दो मैचेस कुछ खास नहीं किया है, उसके पहले हंड्रेड एंड फोर किए थे, फिर फ्लॉप गए थे, फिर फोर्टी सिक्स किए थे। तो इस मैच में मैं ब्रेंडन किंग से थोड़ा बहुत एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, हालांकि उनके सामने इमाद वसीम होंगे तो वो दिक्कत दे सकते हैं। बाकी केनार लुइस आपको दिखेंगे, सॉरी यहाँ पे मैं थोड़ा गलत बोल गया, यहाँ पे मुजीब होंगे उनके सामने एंड ओबेड मैकॉय होंगे, जेसन होल्डर होंगे, ये थोड़ा सा दिक्कत दे सकते हैं ब्रेंडन किंग को, ठीक है। इमाद वसीम तो इनके ही टीम में है। केनार लुइस पिछले दो मैचेस कुछ खास नहीं गए हैं, हालांकि विकेट कीपिंग से आपको पॉइंट्स दे सकते हैं। शमारा ब्रुक्स आपको दिखेंगे जो कि पिछले दो मैचेस इसी वेन्यू पे काफ़ी कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस किए हैं एंड फॉर्म में दिख रहे हैं, तो स्मॉल लीग में तो छोड़िएगा ही मत, ठीक है ना। बाकी रोवमन पावल टीम के कैप्टन हैं, कैप्टन स्नॉक फाइनल वाले मैच में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। पिछले मैच में एक से दो ओवर किए थे, एक विकेट भी निकाल के गए थे, तो ध्यान दीजिएगा, थोड़ा बहुत बॉलिंग भी कर रहे हैं ज़रूरत पड़ने पे। रेमोन रेफर दोनों मैचेस में ट्वेंटीज़ में रन्स किए हैं, आप ट्राई कर सकते हो। स्पेशली अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो रेमन रेफर का रोल और भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। शुरुआत के कुछ मैचेस में जहाँ पे जमाइका का टॉप ऑर्डर परफॉर्म नहीं कर पा रहा था, तब ये फोर्टी भी किए हैं, फोर्टी वन भी किए हैं, सिक्सटी टू भी किए हैं, ठीक है ना। बाकी इमाद वसीम कंसिस्टेंटली बॉलिंग से परफॉर्मेंस दे रहे हैं, पिछले मैच में इनको प्रमोशन मिला, ठीक है, जहाँ पे लेफ्ट आर्म स्पिनर्स बॉलिंग कर रहे थे उनके सामने इनको प्रमोशन दिया गया। स्ट्रेटेजिकल मूव था जहाँ पे इमाद वसीम उनको बहुत बढ़िया तरीके से धोए। मोहम्मद नाबी है, पिछले मैच में कुछ खास नहीं किए थे, बट डेब्यू मैच में थर्टी वन रन्स एंड तीन विकेट भी निकाले थे। इसी साल का परफॉर्मेंस है, इसी वेन्यू पे ध्यान दीजिएगा। और अगर आप ओपोनेंट टीम मतलब बारबाडोस के प्लेइंग इलेवन को देखेंगे, कायल मायर्स है टॉप ऑर्डर में जो कि राइट लेफ्ट हैंड बैटर्स हैं, और यहाँ पे नजीबुल्लाह ज़दरान है लेफ्ट हैंड बैटर। तो दो लेफ्ट हैंड बैटर इनके प्लेइंग इलेवन में आपको सीधे सीधे दिख रहा है, जहाँ पे मोहम्मद नाबी क्लियर कट गेम में आ सकते हैं। फिर फैबियन एलन बैटिंग से उनका ज़्यादा रोल नहीं रहा है, बट बॉलिंग से क्योंकि पिच में ग्रिप एंड टर्न है, जहाँ पे ये काफ़ी अच्छा फ्लाइट दे रहे हैं एंड विकेट निकाल रहे हैं, विकेट टू विकेट भी बॉल कर रहे हैं, ठीक है। मतलब बैट्समैन अगर मिस करेंगे सीधे L B W bowled. Chris Green last match में काफ़ी अच्छा किए थे, उसके पहले कुछ खास नहीं किया, फिर दो विकेट फिर एक विकेट, डिसेंट परफॉर्मेंस किए किए हैं। निकोलसन गर्डन है right arm medium fast, death overs में डालते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर मोहम्मद आमिर नहीं खेलते हैं जिसके चांसेस ठीक ठाक है, उनकी जगह मिगेल प्रिटोरियस आ सकते हैं। ट्रम्प पिक आज आपके लिए होने वाले हैं मिगेल प्रिटोरियस, ठीक है। संदीप लामिचाने नहीं है, जोशुआ जेम्स है, जांगू को नहीं खिलाया जा रहा, Marchant, Springer, Ned, M Pretorius. M Pretorius का अब तक का परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा है, इस साल सीपीएल में सिर्फ एक ही विकेट निकाल पाए हैं। दोस्तों इस वीडियो में दिया गया अब तक का analysis, information, stats, player battles सब कुछ अगर आपको समझ में आया है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ रहा है मैच को लेके, समझ में आ रहा है, ठीक है ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। एकदम फ्री है, नीचे जो लाल वाला सब्सक्राइब बटन आपको दिखेगा उसको आप बिल्कुल प्रेस करके ऑल पे कर लीजिएगा, ताकि नेक्स्ट हम जब नया वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। अगर हो सके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक कॉमेंट छोड़ के ज़रूर से जाइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, या फिर क्या-क्या और हम इम्प्रूवमेंट या फिर ऐड कर सकते हैं वीडियो में ताकि आपको और ज़्यादा फ़ायदा हो फैंटेसी एनालिसिस के हिसाब से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे, किनार लुइस को खिलाया जा रहा है आमिर जांगू के जगह। मैंने आपको पहले भी बोला था Telegram चैनल पे एक ऑडियो के ज़रिए, आपको याद होगा कि जांगू एक्सेलरेट नहीं कर पा रहे हैं टॉप ऑर्डर में, ठीक है। ब्रेंडन किंग कभी चल रहे हैं कभी नहीं चल रहे हैं, पूरा जिम्मेदारी जो है रोवमन पावल पे आ रहा था जो कि उनके कैप्टन है, एंड नीचे से रेमोन रेफर पे आ रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे किनार लुइस जो कि टॉप ऑर्डर में एक्सेलरेट करते हैं, अगर बारह पंद्रह बॉल भी खेल गए ये आपको तीस रन तक बना के दे सकते हैं, तो इस तरीके के प्लेयर है। प्लस विकेट कीपिंग से भी पॉइंट्स देंगे, ओपनिंग भी करेंगे, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जा रहे हैं। डेवन थॉमस को ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा, उसी टाइम पे ट्राई कीजिएगा जब बारबाडोस के टॉप ऑर्डर से एटलीस्ट आप चार बैटर छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि ये खुद आएंगे नंबर छः नंबर सात पे, ठीक है।
बैटिंग सेक्शन में आएंगे ब्रेंडन किंग, मस्ट पिक होना चाहिए। कायल मायर्स को आप ले सकते हैं क्योंकि ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी डालते हैं, ठीक है। नए बॉल के साथ फर्स्ट ओवर या फिर सेकंड ओवर डालेंगे, ज़्यादातर ये फर्स्ट ओवर ही डालते हैं। बाकी रेमन रेफर को आप ट्राई कर सकते हैं। अगेन रेमन रेफर तब ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे जब टॉप ऑर्डर से एटलीस्ट दो से तीन बैटर पावर प्ले के अंदर ही आउट हो जाएंगे तब, ठीक है। रोवमन पावल भी पिछले मैच में बॉलिंग किए थे। आजम खान देखिए थर्टी सिक्स परसेंट सिलेक्टेड है, अंडर रेटेड है, पिछले मैच में काफ़ी अच्छा किए थे एंड पिछले दो तीन मैचेस जो इस वेन्यू पे खेला गया है बहुत ही अच्छा किया है, ध्यान दीजिएगा। शमारा ब्रुक्स को तो लेना ही है, पिछले दो मैचेस में पूरे टच में लग रहा है, फॉर्म में लग रहा है, बिल्कुल कॉन्फिडेंस हाई होगा और इस मैच में भी अच्छा करना चाहेंगे। हैरी टेक्टर जो कि कंसिस्टेंटली नंबर तीन नंबर चार पे आ रहे हैं, बिल्कुल आप ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिए। तो ग्रैंड लीग वाले प्लेयर कौन कौन हो गए? हैरी टेक्टर हो गए, यहाँ पे आजम खान हो गए, यहाँ पे रेमन रेफर हो गए, ठीक है। दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगे जेसन होल्डर, इमाद वसीम आपके टीम में सीधे सीधे आ जाएंगे। मोहम्मद नाबी को भी आप बिल्कुल ट्राई कीजिएगा, हालांकि इनके बैटिंग में दिक्कत होगा मुजीब के सामने, स्पेशली अगर ओपोनेंट टीम का जो कैप्टन है वो मुजीब के ओवर्स थोड़ा सा बचा के रखे नबी के लिए तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा फ़ायदा उनको हो सकता है। एंड नबी से फिर आपको बॉलिंग से ही एक्सपेक्टेशन करना पड़ेगा अगर मुजीब इनको फंसा देते हैं बैटिंग में, ठीक है। Cornwall opening plus bowling important होंगे। फैबियन एलन बहुत ही उम्दा ग्रैंड लीग पिक होंगे आज, क्योंकि ओपोनेंट टीम में दो लेफ्ट हैंड बैटर्स हैं, बाकी सारे राइट हैंड बैटर्स हैं, तो इसीलिए जमाइका टीम से फैबियन एलन जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। बाकी मैं मोहम्मद नाबी के साथ ही फ़िलहाल जाऊंगा। ये हो गया मेरे चार ऑलराउंडर्स। बॉलिंग सेक्शन में मोहम्मद आमिर को फ़िलहाल मैं नहीं ले रहा, फ़िलहाल मैं किन को लूँगा? ओबेड मैकॉय, मुजीब को लूँगा एंड यहाँ से क्रिस ग्रीन को लूँगा। इधर से ग्रैंड लीग के पिक मिगेल प्रिटोरियस होंगे अगर नहीं खेलते हैं मोहम्मद आमिर। एन गॉर्डन होंगे जो कि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट हैं, फर्स्ट मैच में तीन विकेट निकाले थे, उसके बाद एक आधा विकेट ही निकाले, कुछ खास नहीं कर पाए। हेडन वॉल्श ऐसे पिच पे जहाँ पे ग्रिप एंड टर्न हो रहा है काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, स्पेशली फाइनल वाले मैच में, ठीक है। बाकी रेमोन सिमोन्स इस मैच में मुझे इनसे कुछ खास उम्मीद है नहीं अगर सेकंड इनिंग में डालते हैं तो, बट फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग करेंगे डेथ ओवर्स में आ सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों मेरा फ़िलहाल स्मॉल लीग का टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बन रहा है। अब देखो यहाँ पे देख के आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, स्पेशली ये वाले सेक्शन में। यहाँ पे ये दोनों ओपनिंग करेंगे, ये नंबर तीन पे आएंगे, ये लगभग नंबर चार पे आएंगे। तो टॉप चार मैंने जमाइका टीम की तरफ से ले लिया है। यहाँ पे आप कायल मायर्स को ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आप किंग के जगह ले लो या फिर ब्रुक्स के जगह ले लो या फिर पावल के जगह ले लो, वो आपके ऊपर है। मैं सजेस्ट करूँगा अगर कायल मायर्स को लेना ही है तो किंग के जगह ही लो, क्योंकि कायल मायर्स आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग से कंट्रीब्यूशन देंगे, किंग आपको सिर्फ बैटिंग से कंट्रीब्यूशन देंगे। रोवमैन पावल भी बॉलिंग कर रहे हैं एक आधा ओवर। ब्रुक्स हालांकि कुछ बेहतरीन टच में है, इसलिए मैं इनको छोड़ने का सजेशन बिल्कुल नहीं दूंगा। ये स्टेबल बैटर है, टेस्ट क्रिकेटर है, आसानी से अपना विकेट फेंक के नहीं जाते। तो अगर कायल मायर्स को लेना है किंग के जगह ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे होल्डर कॉर्नवेल को मत छोड़ना, इमाद वसीम को मत छोड़ना, नाबी के जगह फैबियन एलन को ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे ग्रीन के जगह आप आइदर गॉर्डन को ट्राई कर सकते हो या फिर हेडन वॉल्श को, ठीक है। मुजीब एंड ओबेड मैकॉय को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन इस टीम में ऑब्वियसली जेसन होल्डर नंबर पाँच पे कंसिस्टेंटली बैटिंग कर रहे हैं, प्लस चार ओवर बॉलिंग, इसीलिए मेरे कैप्टन होंगे। वाइस कैप्टन मैं इमाद वसीम को दूंगा, आप चाहो तो कॉर्नवॉल के साथ जा सकते हो, दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं फाइनल टीम कॉम्बिनेशन जब Telegram में दूंगा कुछ भी चेंजेस कर सकता हूँ, या फिर प्लेइंग इलेवन में अगर मोहम्मद आमिर खेलते हुए दिखे तो क्रिस ग्रीन की जगह मैं मोहम्मद आमिर को भी ले सकता हूँ। वो फाइनल अपडेट आफ्टर टॉस आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दिख जाएगा, एकदम ऊपर पिन किया हुआ, ठीक है।